गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हमेशा की तरह आज हम पढ़ेंगे गणित कक्षा आठ के लिए पाठ्य पुस्तक। पिछले वीडियो में हमने उदाहरण संख्या चार और उदाहरण संख्या पाँच किए थे, तो इस वीडियो में हम उदाहरण संख्या छः से स्टार्ट करेंगे। उदाहरण संख्या छः है, मेरे छपा हुआ नहीं है। तो उदाहरण संख्या छह अपन को बोल रहा है कि क्या दो हज़ार तीन सौ बावन एक पूर्ण वर्ग संख्या है? यदि नहीं है तो दो हज़ार तीन सौ बावन का सबसे छोटा गुणज प्राप्त कीजिए जो कि पूर्ण वर्ग संख्या हो तथा नई संख्या का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। एक एक काम करेंगे। उदाहरण संख्या छह, पहले तो मेरे को क्या बताना है कि उदाहरण संख्या छह में मुझे बताना है कि क्या दो हज़ार तीन सौ बावन एक पूर्ण वर्ग संख्या है। तो मैं क्या निकालूंगी, मैं दो हज़ार तीन सौ बावन का एलसीएम निकालूंगी, मतलब अभाज्य गुणनखंड निकालूंगी। तो दो है लास्ट में, तो दो से ही जाएगा पहले तो, तो दो एकम दो, दो छक्की बारह, दो सते चौदह, दो छक्की बारह, ठीक है ना। फिर दो का देंगे तो दो अटे सोलह, दो तिया छः, दो अटे सोलह। फिर दो का दूंगी तो दो चक्के आठ, दो एकम दो, दो नौ में अठारह। फिर देखो, अब फिर देखो ये तीन का तो जाएगा नहीं इसमें। अब देखो सही तो किया है क्या, क्या किया है, दो एकम दो, दो दो तिया छः, क्या कर दिया, दो एकम दो, गलत कर दिया, वापस करना पड़ेगा। देखो दो तीन पाँच दो, यही ध्यान रखना है, एक ही स्टेप गलत हो गया तो अपने अभाज्य गुणनखंड गलत निकल जाएंगे। दो एकम दो, दो एकम दो, ठीक है ना। फिर दो सौ चौदह, दो छह की बारह ये आएगा। फिर दो का देंगे तो दो पंचे दस, दो पंचे दस, दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह। देन दो का देंगे तो दो दूनी चार, दो नौ में अठारह, दो चौके आठ। फिर दो का देंगे तो दो एकम दो, दो चौके आठ, दो सते चौदह। अब नहीं जाएगा दो का, अब तीन का जाएगा क्या, सात एक आठ चार बारह, बारह में तीन का जाता है मतलब इसमें भी जाएगा। तीन का देंगे तो तीन, तीन चौके बारह, फिर तीन नम सत्ताईस, फिर तीन का नहीं जाएगा, फिर सात का जाएगा ये, ठीक है, सात सात उनपचास एक, ठीक है। ये हो गए अपने अभाज्य गुणनखंड। तो इसको लिख लेंगे अपन कि क्या है, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो है चार बार, तो तीन है एक बार, सात इंटू सात है। इसके क्या है, इसके अभाज्य गुणनखंड है। अब मुझे क्या पूछा है कि क्या यह एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो इसके पैर बनाऊंगी मैं। ये हो गया दो, इसका भी हो गया दो, इसका हो गया सात, पर तीन का कोई मेरे पास वो ही नहीं है, तीन का कोई जोड़ा ही नहीं है जिसको बोलते हैं, तो तीन का जोड़ा नहीं बन रहा, इसलिए ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो अपन क्या लिखेंगे, चूंकि इसमें तीन का सबका जोड़ा बनना चाहिए। अगर पूर्ण वर्ग संख्या होगी तो सबका जोड़ा बनेगा। अगर किसी एक का भी जोड़ा नहीं बन रहा है, चूँकि इसमें तीन का जोड़ा नहीं बन रहा है तो ये यह है पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। यह पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। अब मेरे को आगे भी क्वेश्चन पूछा था, नहीं है वो तो ठीक है, पर आगे क्या पूछा मेरे को कि यदि नहीं है तो नहीं है तो दो हज़ार तीन सौ बावन का सबसे छोटा गुणज प्राप्त कीजिए जो कि पूर्ण वर्ग संख्या हो। अब मेरे को इसका सबसे छोटा गुणज प्राप्त करना है मतलब मेरे को ऐसी छोटी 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 संख्या ज्ञात करनी है जिसका मैं इसमें गुणा कर दूँ तो एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। तो ऐसी कौन सी संख्या होगी, खुद सोचो कौन सी होगी। तीन का ही करेंगे ना, इन सबके तो जोड़े हैं। अब मैं इसमें अगर तीन का गुणा और कर दूँ, इसमें मैं अगर तीन का गुणा और कर दूँ तो तीन का भी जोड़ा बन जाएगा और ये पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी। तो मैं क्या लिखूँगी, ऐसे लगा के लिख देना कि इसमें तीन का जोड़ा नहीं है, इसमें तीन का जोड़ा नहीं है, इसीलिए तीन ही सबसे छोटा गुणज होगा जिससे यह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी, जिसके गुणन से यह पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी। तो क्या करेंगे, अब मेरे को पूर्ण वर्ग संख्या निकालनी है तो मैं क्या करूँगी, तो तो मैं क्या करूँगी, इसमें तीन से गुणा कर दूँगी। इस दो हज़ार तीन सौ बावन में अगर मैं तीन का गुणा करूँगी तभी मेरे पास वो संख्या आएगी, पूर्ण वर्ग संख्या आएगी। तो कर दो तीन का गुणा, तीन दूनी छह, तीन दूनी छह, पांच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ और एक दस, तीन दूनी छह एक सात, सात हजार छप्पन आ गई, सात हजार छप्पन आ गई। अब मेरे को आगे भी प्रश्न पूछा है कि तथा नई संख्या का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। ये जो नई संख्या आई है इसका मुझे वर्गमूल ज्ञात करना है। तो सात हजार छप्पन के अभाज्य गुणनखंड निकालने पड़ेंगे वर्गमूल के लिए। अब जो होशियार होगा वो वापस अभाज्य गुणनखंड निकालने नहीं बैठेगा, वो क्या करेगा, उसको पता है कि इस दो हजार तीन सौ बावन के अभाज्य गुणनखंड ये हैं, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, और इसमें तीन ही तो, तीन ही तो इंटू किया है सात हजार छप्पन बनाने के लिए। दो हजार तीन सौ बावन में अपन ने तीन ही, ही तो इंटू कर किया है जिससे ये सात हजार छप्पन बना है। तो तीन का भी दो बार आ जाएगा और सात भी दो बार था। अब सात हज़ार छप्पन का वर्गमूल बराबर इसका जोड़ा इसका जोड़ा इसका जोड़ा इसका जोड़ा, दो इंटू दो इंटू तीन इंटू सात, ये है दो दूनी चार चार, दो दूनी चार और सात या इक्कीस इक्कीस बयालीस, इक्कीस तिरसठ, इक्कीस चौके चौसठ। तो सात हज़ार छप्पन का वर्गमूल अपने पास क्या आ गया है? सात हज़ार छप्पन का इक्कीस बयालीस, इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस तिरसठ, इक्कीस चौक चौरासी होते हैं शायद, ठीक है ना। तो पहाड़े सबको याद होने चाहिए। इक्कीस चौके चौरासी, ठीक है। तो सात हजार छप्पन का वर्गमूल अपने पास क्या आ गया? चौरासी आ गया। थोड़ा सा लंबा था ये, पर तीन चार क्वेश्चन साथ में पूछे थे इसीलिए लंबा था। नेक्स्ट उदाहरण करेंगे अपन, उदाहरण संख्या सात। उदाहरण संख्या सात करेंगे अब। सबको समझ में आ गया होगा, देखो इतना सही से समझा है। उदाहरण संख्या सात मेरे पास है, सबसे छोटी संख्या प्राप्त कीजिए जिसे 9408 से भाग देने पर भागफल एक पूर्ण संख्या हो, पूर्ण वर्ग संख्या हो जाए, उस भागफल का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो मेरे को क्या करना है, ऐसी सबसे छोटी संख्या प्राप्त करनी है जिसे 9408 से भाग देने पर भागफल एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। तो मेरे को ऐसी संख्या डिवाइड देनी है 9408 में, 9408 में मुझे ऐसी संख्या का भाग देना है जिससे ये पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। तो अपन ने जैसा पिछले एग्जाम्पल में किया था, उसमें अपन ने क्या किया था, उसमें अपन को पूछा था कि गुणज पूछा था, तो अपन ने अभाज्य गुणनखंड निकाल के जिसका जोड़ा नहीं बन रहा था उससे गुणा कर दिया ताकि उसका भी जोड़ा बन जाए। अब इसमें मुझे क्या पूछा है कि ऐसी संख्या का भाग देना है कि ये बन जाए। तो अब मैं इसके वर्गमूल, इसके अभाज्य गुणनखंड निकालूंगी और जिसका जोड़ा नहीं बनेगा ना उसका भाग दे दूंगी, उसका भाग दे दूंगी तो उससे वो कट जाएगा, सब जोड़े वाले रह जाएंगे, तो पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी। ठीक है, एक बार वापस रिपीट कर रही हूँ इसी बात को कि एग्जाम्पल छह में मैंने क्या किया था कि मेरे को पूछा था मुझे ऐसा गुणज निकालना है उसका, तो गुणज निकालना है तो मैंने क्या किया कि अभाज्य गुणनखंड निकाल के जिसका जोड़ा नहीं बन रहा था उसको गुणा कर दिया, तो उसका भी जोड़ा बन गया, पूर्ण वर्ग संख्या हो गई। अब इसमें भाग देने की बात चल रही है, इस वाले उदाहरण संख्या सात में क्या भाग देने की बात चल रही है, तो मैं अभाज्य गुणनखंड निकाल के जिसका जोड़ा नहीं बन रहा है उसका भाग दे दूंगी तो उससे वो कट जाएगा, तो सारे जोड़े वाले रह जाएंगे और पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी। तो 9408 का क्या करेंगे, पहले अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, ढंग से निकालेंगे, गड़बड़ हो गई तो फिर वापस से काटना पड़ेगा। दो, दो चौके आठ, दो सते चौदह, चार, फिर दो का देंगे तो दो दूनी चार, दो तिया छह, दो पंजे दस, दो ये दो हजार तीन सौ बावन <laughs> यही आ गया वापस। अब तो वही करना है वापस, ठीक है ना। तो वापस दो का देंगे तो ग्यारह सौ छिहत्तर, अब तो वही रिपीट कर दो पिछले वाला ही, पाँच सौ अट्ठासी, फिर दो का दोगे तो दो सौ चौरानवे, फिर दो का दोगे तो एक सौ सैतालीस, फिर तीन का दोगे तो उनचास, फिर सात का दोगे तो सात सात एक। अब मेरे को क्या करना है, इधर ही कर लो, देखो फालतू पन्ना वेस्ट मत करना। अभाज्य गुणनखंड किसके, 9408 के अभाज्य गुणनखंड बराबर लिख लो इसको। दो कितनी बार है गिन लो पहले, एक दो तीन चार पाँच छह, छह बार तो दो है, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, ये छह बार तो है दो, फिर एक बार है तीन और दो बार है सात। अब मुझे जोड़े बनाने हैं, इसका जोड़ा बन चुका है, इसका भी बन गया, इसका भी बन गया, इसका बन गया, बचा क्या तीन, तीन बच गया। अब अगर मेरे को गुणज पूछा होता तो, तो मैं तीन से इंटू कर देती और तीन का जोड़ा बन जाता, पूर्ण वर्ग संख्या बन जाती। पर मेरे को क्या पूछा है, मेरे को किसी चीज से भाग देना है, तो भाग किससे दूंगी, तीन से ही दे दूंगी, तो इसके अपॉन में तीन आते ही तीन से तीन कैंसिल है, जोड़े वाले बच जाएंगे, पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी। मेरे को भाग देने के लिए पूछा है, तो हम तीन का 9408 में पूर्ण वर्ग संख्या बनाने हेतु भाग देंगे। पूर्ण वर्ग संख्या बनाने हेतु भाग देंगे, क्योंकि तीन का जोड़ा नहीं है, क्योंकि तीन का जोड़ा नहीं है, ठीक है ना। ये लॉजिक समझना है कि भाग क्यों देंगे और गुणा क्यों करेंगे, इससे अपना सब काम हो जाएगा। तो 9408 बटा तीन नई संख्या निकालेंगे, नई पूर्ण वर्ग संख्या जो आएगी वो पूर्ण वर्ग संख्या है, तभी तो अपन इतना मशक्कत कर रहे हैं भाई पूर्ण वर्ग संख्या आ जाए। तो 9408 में क्या करेंगे, तीन का भाग दे देंगे, तो तीन का भाग देते ही आ जाएगा तीन तिया नौ और तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन छह अठारह, तीन हजार एक सौ छत्तीस, ये आ गया है तीन हजार एक सौ छत्तीस। अब मुझे क्या करना है, उस भागफल का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन में लिखा हुआ भागफल का वर्गमूल ज्ञात कीजिए, तो ये भागफल तीन हजार एक सौ छत्तीस आ गया है। अब इसका वर्गमूल ज्ञात करना है, तो तीन हजार एक सौ छत्तीस के क्या निकालने पड़ेंगे, अभाज्य गुणनखंड। तीन हजार छत्तीस के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे, यही होंगे, बस तीन हट जाएगा। अब तीन से इसको डिवाइड करोगे तो तीन से तीन कट जाएगा, बाकी यही आ जाएगा, मतलब छह बार तो है दो और दो बार है सात, बना, बना लो जोड़े, सात है यहाँ पे, ये दो, ये दो, ये दो, ये दो, ठीक है। तो तीन हजार एक सौ छत्तीस का वर्गमूल बराबर क्या आ जाएगा, ये दो इंटू ये दो इंटू ये दो इंटू सात, तो दो दूनी चार, सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, चौदह चौके छप्पन, ये आ गया है छप्पन। तो मेरे पास ये तीन हजार एक सौ छत्तीस का वर्गमूल क्या आ गया है, ये आ गया है छप्पन, ठीक है ना, ये आ गया है छप्पन, ठीक है, समझ में आ गया। उदाहरण संख्या सात हो गया है पूरा। उदाहरण संख्या आठ, उदाहरण संख्या आठ। सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो प्रत्येक संख्या छह, नौ और पंद्रह से विभाजित हो जाए। ऐसी सबसे छोटी वर्ग संख्या मेरे को ज्ञात करनी है जो छह, जिसमें छह का भी भाग पूरा पूरा चला जाए, नौ का भी भाग पूरा पूरा चला जाए और पंद्रह का भी भाग पूरा पूरा चला जाए। तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, इन तीनों के साथ में अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, ऐसा काम करेंगे। मतलब अगर ये तीन संख्याओं का पूछ ले हुए ना तो देखो छह, नौ, पंद्रह ये करेंगे। तो अब मुझे पता है दो का दो का साथी कौन है, इनमें छह है तो दो का देंगे पहले, तो ये दोनों ऐसे ही रह जाएँगे। अब दो का साथी कोई नहीं बचा, तीन का है ये, तीन कम तीन, तीन तीन नौ, तीन पंजे पंद्रह। अब एक तो हिलेगा ही नहीं, एक तो हिलेगा ही नहीं, एक तो आ जाता है फिर वो हिलता नहीं है कहीं से। तीन का देंगे अब तो एक एक पांच नहीं हिलेगा, तीन आ जाएगा तो पांच नहीं हिलेगा, तीन से पांच से पांच हिलेगा तो ये आ गया, एक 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 आते ही संतुष्ट सब, ठीक है। तो दो तीन तीन पांच, दो तीन तीन पांच। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे क्या करना है, दो इंटू तीन इंटू तीन इंटू पांच करना है। दो इंटू तीन इंटू तीन इंटू पांच, सबसे छोटी संख्या जिसमें छह नौ पंद्रह का भाग जाता है, सबसे छोटी संख्या लिख देना जिसमें छह नौ पंद्रह का भाग जाता है, लिखो लिख देना, नहीं तो ठीक है क्वेश्चन में यही पूछ रहा है। तो अब मुझे पता है क्या हो गई, पांच तिया पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे हो गई। अब नब्बे पूर्ण वर्ग संख्या होती है क्या, सबको पता है नहीं होती। और मुझे दिख भी रहा है इसमें एक ही जोड़ा बन रहा है, पांच और दो का जोड़ा कहाँ है जो ये बन जाए, पांच और दो का जोड़ा कहाँ है जो ये बन जाए। लेकिन अब मुझे क्या करना है, मेरे पास नब्बे क्या आ गई, नब्बे ऐसी सबसे छोटी संख्या आ गई जिसमें छह नौ पंद्रह का भाग जाता है। अब मुझे पूर्ण वर्ग संख्या चाहिए, क्वेश्चन में तो मुझे पूर्ण वर्ग संख्या पूछी है ना, तो इसको पूर्ण वर्ग संख्या बनाने के लिए क्या कर सकती हूं मैं, या तो मैं क्या कर सकती हूँ, या तो गुणज वाला तरीका अपना सकती हूँ या भागफल वाला तरीका अपना सकती हूँ। भागफल वाला तरीका मैं अपना नहीं सकती, क्यों, क्योंकि मेरे को पांच और दो दोनों का डिवाइड देना पड़ेगा, दोनों कैंसिल तो तीन तीन नौ बच जाएंगे, नौ में ना तो छह का भाग जाता है ना पंद्रह का भाग जाता है, तो कैंसिल। लेकिन अगर मैं गुणा करूं, अगर मैं गुणा करूं तो तीनों का भाग जाएगा, क्योंकि गुणा तो कैसे करोगे, अगर छह नौ पंद्रह से यही कट रहे हैं तो कुछ गुणा में आएगा तो वो गुणा हो जाएगा उसमें, ठीक है। अगर छह नौ, अगर अपन डिवाइड की बात करें, जैसे इसके नीचे मैं छह लगा दूं तो छह से अगर यही कट जाएंगे, इनमें से ही कुछ छह से कट जाएगा, तो डिनोमिनेटर में तो मतलब हर, हर में तो कुछ बचेगा ही नहीं ना, तो भाग तो पूरा ही जाएगा। तो इसलिए मैं क्या करूंगी, गुणज वाला तरीका अपनाऊंगी। सबसे छोटी वर्ग संख्या बराबर सबसे छोटी वर्ग संख्या बराबर दो और तीन, दो का भी जोड़ा बना दूँगी, तीन का तो है ही जोड़ा और पाँच का भी जोड़ा बना दूँगी। तो क्या हो गया, दो दूनी चार, तीन तीन नौ, पचम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ इंटू नौ, नौ सौ। तो सबसे छोटी वर्ग संख्या जिसमें छह नौ पंद्रह का भाग जाता है क्या आ गई, नौ सौ आ गई। ठीक है, तो आज अपन ने क्या किया, उदाहरण छह सात आठ कर लिए हैं। थोड़ा सा अपन अब Prashnawali 6.3 भी देख लेते हैं क्या है। Prashnawali 6.3 देखेंगे। निम्नलिखित संख्याओं के वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई अंक की क्या संभावना है। ये तो क्वेश्चन करेंगे भाई, ये तो सीधे हैं, सीधे लिखने हैं। कितने क्वेश्चन है इसमें, दस क्वेश्चन है। निम्नलिखित संख्या का वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई के अंक की क्या संभावना है। इकाई के अंक की संभावना बतानी है, मतलब क्या क्या इकाई, ये इनका वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो क्या क्या इकाई का अंक हो सकता है ये बताना है खाली। तो एक है, एक है तो इका वर्गमूल ज्ञात करने में इकाई अंक का क्या है, तो मतलब किसका वर्ग करूँ कि इकाई के अंक में एक आए। वर्गमूल ज्ञात करने का क्या मतलब है कि किसका वर्ग करूँ कि इकाई अंक में एक आए। तो या तो एक का वर्ग करूँगी तो इकाई अंक में एक आएगा, दो का करूँगी तो चार आएगा, तीन का करूँगी तो नौ आएगा, चार का करूँगी तो सोलह मतलब छह आएगा, पाँच का करूँगी तो पच्चीस मतलब पाँच आएगा, छह का करूँगी तो छत्तीस मतलब छह आएगा, सात का करूँगी तो उनचास मतलब नौ आएगा, आठ का करूँगी तो चौसठ मतलब चार आएगा, और नौ का करूँगी तो इक्यासी मतलब एक आएगा, नौ का करूँगी तो इक्यासी मतलब एक आएगा। तो एक और नौ हो गया, एक और नौ हो गया। नेक्स्ट है ये, ये है छह, छह लाना है, किसका वर्ग करूँगी छह आ जाए, एक का करूँगी तो एक आएगा, वही गाना गा दो वापस, दो का करूँगी तो चार आएगा, तीन का करूँगी तो नौ आएगा, चार का करूँगी तो सोलह मतलब छह आएगा, पाँच का करूँगी तो पच्चीस मतलब पाँच आएगा, छह का करूँगी तो छत्तीस मतलब छह आएगा। इकाई का अंक देखना है, छह का करूँगी तो छत्तीस मतलब छह आएगा, फिर नहीं आएगा, फिर नहीं आएगा, क्योंकि छह देख लो, सात का उनचास, आठ का चौसठ, नौ का इक्यासी, दस का मतलब नहीं है, दस का वापस वो जीरो वाला केस आ जाता है। वापस एक आ गया, एक आ गया तो एक आ गया तो एक और नौ, ठीक है ना, और पांच, पांच मतलब पांच, पचम पच्चीस, पांच का करूँगी तो पच्चीस आता है, उसका मतलब पांच, और कुछ नहीं होता है, पांच आ गया तो पांच ही होगा। बिना गणना किए वह संख्या बताएँ जो वास्तव में पूर्ण वर्ग नहीं है। बिना गणना किए वह संख्या बतानी है जो पूर्ण वर्ग नहीं है, मतलब जिसका मतलब मैं ऐसी कोई संख्या ही नहीं है जिसका मैं स्क्वायर कर दूँ, जिसका मैं वर्ग कर दूँ तो ये बन जाए, तो ये नहीं है पूर्ण वर्ग। क्यों नहीं है? क्योंकि ऐसी कोई संख्या ही नहीं है जिसका वर्ग करूँ तो इकाई अंक तीन आता है, नहीं है। एक का करूँगी तो एक आएगा, दो का करूँगी तो चार, तीन का नौ, चार का छह, पांच का पांच, पांच का पच्चीस होता है मतलब पांच, छह का छत्तीस मतलब छह, ठीक है, सात का उनचास मतलब नौ, आठ का चौसठ मतलब चार, नौ का इक्यासी मतलब एक। तीन तो आता ही नहीं है, तीन तो आता ही नहीं है, किसी का भी वर्ग करने से तीन तो आएगा ही नहीं, तो तीन आ रहा है इसमें तो मतलब ये तो पक्का ही पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, ये भी नहीं है, सात नहीं आता, किसी का भी वर्ग कर लो, सात नहीं आता। आठ आठ आता है क्या? देख लो, वापस देखो, एक बार सोचो अपने दिमाग में। आ, एक का एक, दो का चार, तीन का तीन का नौ, चार का सोलह, पांच का पच्चीस, छह का छत्तीस, सात का उनचास, आठ का चौसठ, नौ का इक्यासी, नहीं आता आठ। एक आता है क्या? एक आता है, एक का करेंगे तो भी एक आएगा, नौ का करेंगे तो इक्यासी मतलब एक ही आएगा। तो मतलब बिना गणना किए बताना था तो एक सौ तिरपन, दो सौ सत्तावन, चार सौ आठ पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। अब जरूरी नहीं है चार सौ इकतालीस भी है ही क्या, पर बिना गणना किए बताने का क्या मतलब है कि संभावना बतानी है, तो ये तो पक्का ही नहीं होगी ये तीनों, तो वो तो उसके चांसेस तो है होने कि ये तो पक्का ही नहीं होगी। तो सीधे लिखने हैं, कुछ नहीं करना। पहला क्वेश्चन लगा के चारों उतार देना और फिर सामने ये लिख देना और दो का लिख देना। तो एक सौ तिरपन के आगे एरो लगा के लिख देना पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती, दो सौ सत्तावन के पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती, चार सौ आठ के आगे पूर्ण वर्ग संख्या नहीं हो सकती, और चार सौ इकतालीस के आगे लगाना है कि पूर्ण वर्ग संख्या हो सकती है। थर्ड क्या है? थर्ड है बार बार घटाने की विधि से सौ और एक सौ उनसठ का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। बार बार घटाने वाली विधि कौन सी थी कि सौ विषम संख्या वाली, कि विषम संख्या है सौ में से एक घटाएंगे, फिर जो आएगा उसमें से तीन घटाएंगे और जितनी बार में जीरो आ जाएगा उसके स्टेप गिन लेंगे, उस स्टेप ही वर्गमूल है। तो ये कर लेते हैं थर्ड क्वेश्चन आज। Prashnawali 6.3 का थर्ड क्वेश्चन है। तो एक सौ और एक सौ उनसठ के बताने हैं, तो फर्स्ट सौ के बताएंगे। तो विषम संख्याएं घटाते जाते हैं, सौ में से देखो नंबर लगाते जाना, सौ में से एक गया निन्यानवे, निन्यानवे में से तीन गए, एक के बाद तीन, विषम संख्याएं चलानी है। निन्यानवे में से तीन गए छियानवे, थर्ड में छियानवे में से पांच गए इक्यानवे, और फोर्थ में इक्यानवे में से सात गए, इक्यानवे में से सात गए क्या होते हैं, इक्यानवे में से सात गए चौरासी, फिर चौरासी में से नौ गए पिचहत्तर, पिचहत्तर में से ग्यारह गए, पांच में से गया चार, सात में से गए छह, चौसठ, फिर सातवां स्टेप है, चौसठ में से तेरह गए, विषम संख्याएं चला रही हूँ, एक तीन पांच सात नौ ग्यारह तेरह, तो छह में से तीन गया एक, छह में से एक गया पांच इक्यावन, फिर एट्थ में क्या होगा इक्यावन में से क्या गए पंद्रह गए, इक्यावन में से पंद्रह गए, ग्यारह में से पांच गया छह, चार में से एक गया तीन छत्तीस, देन नौ में क्या करेंगे छत्तीस में से क्या घटा देंगे, छत्तीस में से सत्रह गए, सत्रह छत्तीस में सत्रह गए तो क्या बच जाएंगे उन्नीस, और फिर टेंथ टर्म में क्या होगा उन्नीस में से क्या घटाएंगे उन्नीस ही घटाएंगे तो जीरो। तो कितने स्टेप में हुआ दस स्टेप में हुआ, तो सौ का वर्गमूल क्या आ गया, सौ का वर्गमूल क्या आ गया दस आ गया। अब मेरे को निकालना है एक सौ उनसठ का, तो एक सौ उनसठ का आप निकाल लेना, एक सौ उनसठ में से एक गया तीन गया पांच गया सात गया तेरह में, तेरह बार में जाएगा क्योंकि तेरह का स्क्वायर एक सौ उनसठ होता है, सबको पता है, देखो याद है बीस तक सबको, तो तेरह का वर्ग एक सौ उनसठ होता है, तेरह बार में जाएगा। तो क्या क्या करना है एक तीन पांच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह उन्नीस, फिर इक्कीस तेईस और पच्चीस, जब पच्चीस से पच्चीस माइनस पच्चीस जीरो जाएगा लास्ट में, ठीक है ना।
तो ये आप खुद कर लेना। तो आज अपन ने क्या किया, तीन तो एग्जाम्पल किए, छह पॉइंट तीन के तीन क्वेश्चन आज अपन ने कर दिए। तो आगे अपन चौथे क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे।